पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन amarinder singh क्या आने वाले वक्त में भारतीय जनता पार्टी का हाथ थामेंगे? पंजाब के मुख्यमंत्री कैप्टन amarinder singh क्या कांग्रेस से नाखुश हैं? क्या उन्हें rahul gandhi की नीतियां पसंद नहीं हैं, या फिर अब वो गांधी परिवार को ही नापसंद करने लगे हैं? जिस तरह से navjot singh sidhu का मसला सामने आया, क्या उसके बाद से amarinder singh और कांग्रेस में दरार पैदा होगी? और क्या सो साल दो हज़ार बाईस यानी कि पंजाब असेंबली इलेक्शन से पहले कहीं ना कहीं amarinder singh B J P में शामिल होने को लेकर बड़ा फैसला ले लेंगे? नमस्कार, मैं हूं गायत्री गुप्ता और आप देख रहे हैं S P N nine news. ये चार मुद्दे इसलिए निकलकर सामने आए क्योंकि एक ऐसी खबर सामने आई है, उसके बाद से साफ साफ जाहिर हो रहा है कि amarinder singh का शायद कांग्रेस से मोह भंग होता हुआ नजर आ रहा है। और इसी कड़ी की शुरुआत दो हज़ार सत्रह में हो गई थी और इसके अलावा बात शुरू हुई थी जब पंजाब के पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष प्रताप सिंह बाजवा को जब rahul gandhi ने वहां पर पंजाब में कांग्रेस अध्यक्ष बनाया था, पंजाब कांग्रेस अध्यक्ष, तो उस वक्त ही समझ में आ गया था कि शायद amarinder singh को नापसंद करने लगे हैं rahul gandhi. मैं पहले आपको खबर बताती हूँ, फिर बताती हूँ कि आखिर क्यों amarinder singh B J P से बी जे पी का दामन थाम सकते हैं या फिर ऐसा वो सोचने पर मजबूर हो सकते हैं। क्योंकि ऐसा कहा जा रहा है कि captain amarinder singh central leadership को, खासकर rahul gandhi को बहुत ज़्यादा भाव देने को तैयार नहीं है और दोनों के बीच असहज रिश्तों का ही नतीजा था कि राहुल ने उनके मुकाबले लीडरशिप तैयार करने का मंसूबा पाला था और कैप्टन से छत्तीस का आंकड़ा रखने वाले प्रताप बाजवा को कमान सौंपी थी। लेकिन विधानसभा चुनाव के मौके पर जब ये लगा कि इस फैसले से नाराज कैप्टन कांग्रेस से अलग हो सकते हैं तो बाजवा में पार्टी को जिताने का अभी भी दम नहीं है, तो राहुल को हथियार डालना पड़ गया था। और पंजाब में जब इलेक्शन में दो हज़ार सत्रह में amarinder singh ने अपने दम पर वहां पर पंजाब सरकार, पंजाब में कांग्रेस सरकार बनवा ली, उसके बाद से उनका लोहा हर कोई मानने लगा। और शायद ये मुंहतोड़ जवाब था rahul gandhi को कि अगर आप मेरे खिलाफ कुछ सोच रहे हैं तो सोचने से पहले आप दस बार सोचें कि क्योंकि मैं amarinder singh हूँ। और उसके बाद एक जड़ को और पैदा कर दिया rahul gandhi ने जब उन्होंने navjot singh sidhu को पार्टी में एंट्री दे दी। विधानसभा चुनाव के मौके पर ही राहुल ने कैप्टन की इच्छा के खिलाफ, क्योंकि कैप्टन नहीं चाहते थे कि navjot singh sidhu पार्टी में शामिल हों, लेकिन navjot singh sidhu को शामिल किया गया और कैप्टन को इस बात के लिए तैयार नहीं कर सके कि वो नव सिद्धू को तवज्जो दें, क्योंकि उसी वक्त से दोनों के बीच में रार चल रही थी। और rahul gandhi ने सिद्धू को amarinder singh की ख्वाहिशों के के अपोजिट जाते हुए शामिल किया और वो amarinder singh से ये नहीं कह सकते थे कि सिद्धू को आप सम्मान दो। अब ऐसे में सिद्धू राहुल को हमेशा उनके वायदों की याद दिलाते रहे कि उन्होंने किस शर्त पे कांग्रेस में उन्हें शामिल किया, लेकिन rahul gandhi की तरफ से भी कुछ इस पे कोई कोई भी कारगर कदम नहीं उठा, तो लास्ट में सिद्धू ने मंत्रिपरिषद से ही इस्तीफा दे दिया।
अब ये कहा जा रहा है कि सिद्धू जो बीजेपी का दरवाजा खटखटा सकते हैं, बीजेपी में जा सकते हैं। <laughs> लेकिन जिस तरह से amarinder singh लगातार पीएम मोदी से लेकर वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन से लेकर और गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात की, का उनका मैंने दौर देखा है, उसके बाद से साबित हो रहा है कि बीजेपी navjot singh sidhu से ज़्यादा amarinder singh पर दाव लगा सकती है, क्योंकि amarinder singh उनके लिए फायदे की कड़ी साबित हो सकते हैं बनस्पत navjot singh sidhu, क्योंकि उन्होंने navjot singh sidhu का रवैया देख लिया है पार्टी में रहकर बतौर नेता, उनको भी उनको भी चेक कर लिया। लेकिन अब amarinder singh की बारी है, क्योंकि वो काम देख रहे हैं। और जिस तरह से जब मोदी सरकार टू पॉइंट ज़ीरो आई है तब से ही आ, बीती सोलह जुलाई को पीएम मोदी से मिले थे amarinder singh. उन्होंने पाँच सौ पचासवें जो प्रकाश पर्व होगा गुरु नानक देव को गुरु नानक देव जी को लेकर, उसको लेकर उन्होंने पीएम मोदी से मुलाकात की थी, फंड को लेकर बात की थी, अनाज कर्ज का मसला उठाया था। प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि हम इस बात को जान रहे हैं, हम बहुत जल्दी इसका जो है समाधान निकालेंगे। इसके अलावा जल संक, जल संकट पर भी उन्होंने कहा था पीएम मोदी से कि ऑल पार्टी बैठक बुलाएं, बहुत सी बातें थी। इसके अलावा अमित शाह से मुलाकात हुई थी करतारपुर बॉर्डर को लेकर और उन्होंने एक प्रोग्रेस रिपोर्ट सौंपी थी कि हमारी सरकार क्या क्या कर रही है। इसके अलावा फंड की उन्होंने मांग की थी, तो अमित शाह ने उन्हें आश्वासन दिया था कि जो पंजाब में नशे को लेकर बातें की जा रही हैं उसको लेकर अभी अभी एक नीतियां बनाई जा रही हैं और समस्या से निपटा जाएगा, केंद्र उनके साथ है। और फंड को लेकर उन्होंने कहा था कि हाँ बहुत हम बहुत जल्द आपको फंड जारी करेंगे। इसके अलावा कैप्टन amarinder singh ने अमित शाह से गुजारिश की थी कि पठानकोट में नेशनल सिक्योरिटी गार्ड यानी एन एस जी की ट्रेनिंग के लिए इसे हब की तरह विकसित किया जाए। उनकी तस्वीरें भी सामने आई थी, साफ साफ पता चला था कि कहीं ना कहीं जो है बीजेपी से नजदीकियां amarinder singh की बढ़ रही हैं। उसके अलावा कैप्टन amarinder singh ने केंद्रीय परिवहन मंत्री मंत्री नितिन गडकरी से भी मुलाकात की थी और पंजाब में रोड निर्माण के लिए विकास कार्यों को तेज करने की गुजारिश भी की थी और उन्होंने कहा था कि राज्य में विकास के लिए दोनों पक्षों का सहयोग जरूरी है। इसके अलावा रामविलास पासवान से भी मुलाकात की थी, जो कि केंद्रीय उपभोक्ता मामले और खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्री हैं, और उन्होंने कहा था कि पंजाब में जो भंडारण की जो असुविधा है उसको दूर किया जाए। इसके अलावा निर्मला सीतारमन से भी उन्होंने मुलाकात की थी और कहा था कि ऐसा कुछ काम किया जाए। कई बातों पर उनकी बात हुई थी। पाँच सौ पचासवें प्रकाश पर्व को समर्पित नया एम्स और केंद्र से अनाज की खरीद और कर प्रतिपूर्ति के एवज में इकतीस हजार करोड़ रुपए बकाया भुगतान जैसे मुद्दों पर उन्होंने निर्मला सीतारमन से मुलाकात की थी। तो कहीं ना कहीं निर्मला सीतारमन, अमित शाह, पीएम मोदी, नितिन गडकरी, रामविलास पासवान, पांच नेताओं से लगभग उन्होंने मुलाकात की है जब से मोदी सरकार टू पॉइंट ज़ीरो आई है। उसके बाद से साफ साफ जाहिर हो रहा है कि amarinder singh का जिस तरह से बीजेपी नेताओं से एक, हालांकि वो एक राजनीतिक तौर पर मुलाकात हो सकती है, लेकिन आने वाले दिनों में ये संकेत साफ मिल रहे हैं कि सिद्धू से ज़्यादा बीजेपी जो है amarinder singh पर दाव खेल सकती है और amarinder singh बीजेपी का हाथ थाम भी सकते हैं अगर उनकी आलाकमान से खटक जाती है, क्योंकि अभी तक सिद्धू के फैसले, सिद्धू का जो बवाल चल रहा था, इस्तीफा स्वीकार हो गया है, punjab cabinet से उनकी छुट्टी हो गई है, लेकिन पार्टी में क्या करना है क्या नहीं करना है वो सोनिया गांधी के हाथों में है और उसके पीछे कहीं ना कहीं priyanka gandhi का भी दिमाग चलता है। ये हर कोई जानता है कि rahul gandhi और priyanka gandhi की बदौलत ही sidhu congress में आए थे और जब बवाल हुआ amarinder singh और सिद्धू के बीच में तो सीधे उन्होंने rahul gandhi और priyanka gandhi से मुलाकात की थी। तो ऐसे में हो सकता है कि शायद amarinder singh जो हैं वो बीजेपी के साथ आ जाएं और ऐसे में शायद अमित शाह, जिन्हें चाणक्य कहा जाता है, भारतीय जनता पार्टी का, वो कहीं ना कहीं amarinder singh पर navjot singh sidhu की अपेक्षा ज़्यादा दाव खेल सकते हैं। नमस्कार।